आप सब आई हो पच्छे ही होगे मैं सिंगीता शर्मा दुख्ती वजंडियर के चैनल में आप सभी का स्वावित करती हूं तो भक्तो आज मैंने अपने लड़ू को पाज जी के लिए थोड़ी सी गर्मी की थोड़ी सी विवस्ता किया मैंने पानी में थोड़ी से फूल डाल दिये गैंदे के और गुलाब के और थोड़ा जल डाल दिया है ताकि हमारे लड़ू गॉपाल जी को थोड़ी थंड़क मिल सके गर्मी काफी है तो आप देख सकते हैं लड़ू पपाल जी कितने मज्ये से बैठे वे हैं और कितना इंज्वाइ कर रहे हैं दोनों और खुश्बु ले रहे हैं अपना गुलाब की दीनी दीनी खुश्बु आरे हैं इनको तो वैसे खुश्बु बहुत पसंद है इत्री की और गुलाब की फूलो की तो दोनों इंज्जोई करहे हैं मैंने सोचा द्ली, गर्मीא तो देली लूसे ने Сीरी केい द्ली लिसए है थोड़ा से फूलो में इनको इंज्जोई करा दिया जाये, तो ने गुलाब की खुश्बू और इतरी की खुश्बू होती अच्छी आ रही है तो हमारे लड़ू बाबू दोनों कितने खुश हो रहे हैं कि अब आज अब आज दो आज अब आज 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 दो नाओ पाल में भेंगठाएँ आखन जोई करके चपाए खिश्बू कृष्बू और नवन मे रास रचाएं मुर्ज की भूबे सब्को नचाएं खिश्बू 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 और दोन कि boxing ibaτεist Sü contagious कर दो कर दो आप दो कर सकते हैं पानी में गुलाब जल डाल दे या फिर इतर डाल दें तो हमारी डड़ु बाबु को काफी ठंडग मिनती है कि जून के महिने में गर्मी काफी होती है तो थंडग दिलाने के लिए हम चंदन का लेप लगा दें जैसे चंदन यात्रा चली थी अभी ऐसे हम मतलब चंदल लगा दें या फिर इतरी की मसाज कर दें गुलाब के इतरी की कि इतरी भी गरम, सद्यों के भी होते हैं और गर्मियों के भी होते हैं तो यह छोटी सी वीडियो थी अगर आपको हुमारी ये वीडियो पसंद आए तो प्लींज लाइक करें सब्क्राइब करें और शेयर करना ना भूलें तो मिलते हैं आपसे फिर नेस्ट वीडियो में राधे राधे